यूपी चुनाव के साथ साथ अब बीजेपी उत्तराखंड चुनाव में भी अपनी ताकत दिखाने की तैयारी में जुट गई है। इसके लिए लगातार पार्टी के नेता और कार्यकर्ता रणनीतियाँ बना रहे हैं।
हमारा प्रत्याशी बारे में बात करने वाले
इसी कड़ी में केंद्रीय मंत्री और प्रदेश चुनाव प्रभारी प्रह्लाद जोशी ने रविवार को बताया कि बीजेपी एक फरवरी से उत्तराखंड की महान जनता का आशीर्वाद पाने के लिए अपने औपचारिक चुनाव महाअभियान की शुरुआत करेगी।
और अपने आप को जो नेता कहलवाते हैं, he project himself not his.
केंद्रीय मंत्री और प्रदेश चुनाव प्रभारी प्रह्लाद जोशी ने कहा कि हमारे नेता सभी सत्तर के सत्तर विधानसभा में जाएँगे और बीजेपी के लिए प्रचार करेंगे।
हमारा प्रत्याशी वामन जी है, बारे में बात करने वाले
उनके मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वर्चुअल चुनावी रैली पर भी तैयारियाँ की जा रही हैं।
और अपने
इसके साथ ही बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह समेत हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर समेत कई बड़े नेता अलग अलग विधानसभाओं में चुनाव प्रचार के लिए आएँगे।
हमारा प्रत्याशी वामन जोशी है, बारे में बात करने वाले और अपने आप को जो नेता कहलवाते हैं। तारीख से from first of February Bharatiya Janata Party सभी सत्तर विधानसभा क्षेत्र में एक बड़ा लॉन्चिंग प्रोग्राम हम कर रहे हैं। We are launching the campaign in a big way in the entire Uttarakhand. सत्तर विधानसभा क्षेत्र में हमारे प्रदेश के प्रमुख नेता जाएँगे। बारे में बात करने वाले
वहीं प्रह्लाद जोशी ने कांग्रेस पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कांग्रेस को ऑल इंडिया कंफ्यूज पार्टी तक बोल दिया।
और अपने आप को जो नेता कहलवाते हैं,
उनका कहना था कि कांग्रेस किसी भी मुद्दे पर कंफर्म नहीं रहती है कि उस मुद्दे पर बोलना है कि नहीं बोलना है।
ही प्रोजेक्ट मैं कहता हूं, Congress party it is not All India Congress Committee ने ऑल इंडिया कंफ्यूज्ड पार्टी है। It is a confused party. कोई विषय पर क्लैरिटी नहीं रहता। They do not have clarity on any issue, either on 370 और ऑन सोल्जर्स और on Uttarakhand. Always under confusion whether to हम फ्राइडे पे छुट्टी देना या चार धाम का डेवलपमेंट करना, ये कंफ्यूज। 370 के बारे में बोलना या नहीं बोलना कंफ्यूज। अयोध्या में मंदिर बनना या नहीं बनना कंफ्यूज। और उनका नेता भी ऐसे है और उनके जो नेता का, राहुल गांधी जैसे नेता का फॉलोअर्स है इधर उत्तराखंड में, वो भी कंफ्यूज है, इसलिए एक सीट से और एक सीट घूमना जा रहा है। They are trying to roam.
BJP के प्रह्लाद जोशी इतने तक में नहीं रुके।
एक बड़ा लॉन्चिंग प्रोग्राम हम कर रहे हैं।
उन्होंने कांग्रेस के कार्यक्रम चार धाम को लेकर भी निशाना साधा और कहा कि यह कार्यक्रम कांग्रेस ने बिना परमिशन के लॉन्च किया है।
We are launching और on Uttarakhand,
वहीं उन्होंने पार्टी के नेताओं पर भी निशाना साधा।
always under confusion whether to. और मैं इतना ही कहना चाहता हूं, Congress party चार धाम के चार धाम, चार काम और उत्तराखंड के स्वाभिमान, वो भी बिना परमिशन के साथ लॉन्च किया। और मैं पूछना चाहता हूं, उत्तराखंड के स्वाभिमान के बारे में बात करने वाले और अपने आप को जो नेता कहलवाते हैं, he project himself not his party as the leader, as the chief ministerial candidate. वो नेता इधर से उधर, उधर से उधर भाग रहे हैं।
अब देखना होगा कि जिस तरीके से बीजेपी के प्रह्लाद जोशी ने कांग्रेस पर इतने वार किए हैं, इसके जवाब में आखिर कांग्रेस क्या पलटवार करती है।
और हिमाचल प्रदेश के श्री जयराम ठाकुर जी भी हरीश रावत का टारगेट नहीं किया है, जिन्होंने अपने आप को नेता कह।
Punjab Kesari टीवी के लिए देहरादून से आशीष रमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।